Welcome to Maddening Study. आज की इस वीडियो में हम लोग LCM बनाना सीखेंगे काफ़ी आसान तरीके से। LCM यानी कि laghuttam samapwartak, ठीक है। तो काफ़ी आसान तरीके से मैं आपको बताने वाला हूं इस वीडियो में। तो देख सकते हैं संख्या है 25, 14 और यहाँ पर 21 है और 10 है। इन चारों संख्याओं का हम लोग क्या करेंगे, LCM निकालेंगे काफ़ी आसान तरीके से। तो उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, कुछ इस तरीके से यहाँ पर इस तरीके से आपको क्या करना होगा, एक निशान लगा लेना होगा, ठीक है। निशान लगाने के बाद हम लोग यहाँ पर चेक करेंगे कि यहाँ पर जितनी सारी भी संख्याएं हैं वो यहाँ पर कितने यहाँ पर नंबर से यहाँ पर पूरा पूरा भाग लग सकता है, ठीक है ना। तो ये हम लोग चेक कर लेंगे। तो आइए इसको हम लोग चेक करते हैं कि अब सबसे छोटी संख्या क्या है। सबसे छोटी संख्या एक है, लेकिन हम लोग एक से भाग नहीं लगाएंगे, ठीक है, क्योंकि एक से भाग लगाएंगे किसी भी संख्या में तो वो संख्या में किसी प्रकार का भी फर्क नहीं पड़ेगा। तो उसके बाद क्या है, दो है, तो क्या यहाँ पर दो से कोई संख्या कट रही है? पच्चीस में दो से भाग लगेगा क्या? चौदह में तो लग जाएगा, उसके बाद इक्कीस में नहीं लगेगा, दस में लग जाएगा। तो चलिए दो संख्या हम लोगों को यहाँ पर ऐसी यहाँ पर मिली है जिसमें दो से भाग लग रहा है। तो एटलीस्ट यहाँ पर टू नंबर्स हैं, फोर्टीन और टेन, जिसमें दो से भाग लग रहा है। तो हम लोग यहाँ पर दो इस तरीके से लिखेंगे और उसके बाद यहाँ पर जिसमें भाग नहीं लगेगा वो एज it is यहाँ पर क्या होगा, उतर जाएगा। इस तरीके से पच्चीस पच्चीस रह गया। और उसके बाद चौदह में अगर भाग लगाएंगे यानी कि दो का पहाड़ा कितने बार पढ़ेंगे तो चौदह आएगा, तो भाई सात बार पढ़ेंगे तो ये हो गया सात। उसके बाद कॉमा, उसके बाद दो के पहाड़ा में इक्कीस आता है क्या? नहीं आता है, तो ये एज it is यहाँ पर उतर जाएगा। उसके बाद हम लोग यहाँ पर फिर से दस में भाग लगाएंगे तो दो के पहाड़ा में दस कितने बार में आता है, पाँच बार में आता है। ये हो गया, ठीक है। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, फिर से यहाँ पर एक इस तरीके से हम लोग लाइन खींच देंगे। लाइन खींचने के बाद फिर से हम लोग का काम क्या है, चेक करना है कि यहाँ पर भाग लग रहा है कि नहीं दो से। तो यहाँ पर देखिए दो से भाग लग रहा है क्या, तो दो से पच्चीस में ही भाग नहीं लगेगा और सात में भी नहीं लगेगा, ट्वेंटी वन में भी, फाइव में भी नहीं, क्योंकि ये जितनी सारी भी संख्याएं हैं ये ऑड नंबर है, ठीक है। तो यहाँ पर तीन से चेक करते हैं, दो से नहीं लग रहा तो तीन से पच्चीस में भाग नहीं लगेगा, सात में भी नहीं लगेगा। उसके बाद यहाँ पर देखिए इक्कीस है तो इक्कीस में भी भाग नहीं लगेगा। तो आइए यहाँ पर हम लोग क्या, इक्कीस में भाग लगेगा लेकिन हम लोग यहाँ पर भाग नहीं लगाएंगे क्योंकि एटलीस्ट यहाँ पर दो नंबर मिलनी चाहिए। आप चाहें तो यहाँ पर भाग लगा भी सकते हैं। तो चलो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर लगा देता हूँ, ठीक है ना, फर्क नहीं पड़ेगा आंसर में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देखिए पच्चीस है तो तीन से तो कटेगा नहीं पच्चीस, तो ये ऐसे ही एज it is उतर जाएगा। सात में भी भाग नहीं लगेगा, इक्कीस में भाग लगेगा सात बार में, सात तिया इक्कीस कॉमा पाँच, ठीक है। ये जितनी सारी संख्याओं को हमने लिख दिया, सिर्फ यहाँ पर इक्कीस जो यहाँ पर है इसमें क्या हुआ, भाग लगा है। फिर से हम लोग क्या करेंगे, इस तरीके से निशान लगाएंगे। हम लोग यहाँ तीन तक पहुँच चुके हैं, फिर से चेक करेंगे तीन से भाग लग रहा है क्या पच्चीस में, नहीं, सात में भी नहीं लगेगा, इस पाँच में भी नहीं लगेगा। तो फिर चार से चेक करेंगे, चार से भाग लग रहा है क्या पच्चीस में, तो नहीं लगेगा, सात में भी नहीं लगेगा, पाँच से चेक करते हैं, पाँच से पाँच में तो भाग लग जाएगा, पच्चीस में भी लग जाएगा। तो आइए इसको पाँच से क्या करेंगे, कट करेंगे। तो फाइव फाइव से क्या हो जाएगा, पाँच को पाँच से भाग लगाएंगे पच्चीस। उसके बाद है सात में कुछ नहीं लगेगा तो ये एज it is उतरेगा। उसके बाद ये भी सात एज it is, और उसके बाद पाँच में पाँच से भाग लगाएंगे यानी कि एक, पाँच का पहाड़ा एक बार पढ़ेंगे तो क्या आएगा, पाँच आएगा। हो गया। अब उसके बाद फिर से हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर निशान लगाएंगे। मैंने आपको बताया था ना कि कम से कम दो संख्या होनी चाहिए पाँच से कटने वाली या किसी भी संख्या से कटने वाली, तब काटेंगे। तो आप चाहें यहाँ पर पाँच से भाग लगा भी सकते हैं, और नहीं तो चूंकि ये एक, एक ही यहाँ पर संख्या है इसीलिए आप इसको छोड़ भी सकते हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, आसान बनाने के लिए इसको पाँच से क्या करेंगे, भाग लगा देंगे। ठीक है, अगर नहीं लगाएंगे तो ये पाँच लास्ट में बच जाएगा। तो आइए ये हो जाएगा फाइव वन ज़ा five comma seven as it is उतरेगा, ये भी सेवन एज it is, उसके बाद वन तो वन ही रहेगा। उसके बाद फिर से हम लोग यहाँ पर निशान लगाएंगे और उसके बाद यहाँ पर क्या करेंगे, फिर से देखेंगे पाँच से तो भाग लगेगा नहीं, छः से देखेंगे, छः से यहाँ पर कोई में भाग लग रहा है क्या, नहीं, तो सात से लग रहा है ना, सात व एकम सात, सात एकम सात, तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा सात, और ये वन एज it is ऐसा ही रह जाएगा, और ये भी सेवन वन ज़ा सेवन यानी कि वन टाइम में, ये भी हो जाएगा वन टाइम में, और ये हो जाएगा क्या, वन टाइम में। इस तरीके से हम लोगों ने क्या किया, यहाँ पर काफ़ी आसान तरीके से भाग को लगाया। ठीक है, अब चलिए हम लोग यहाँ पर लगाएंगे फिर से। अब हम लोगों का काम जो है वो क्या करना है, तो हम लोगों का दोस्तों जो काम है इन सबों को यहाँ पर क्या करना है, आपस में गुणा कर देना है। ठीक है ना, तो इसको आपस में हम लोग गुणा करेंगे। तो इसके लिए हम लोगों को दोस्तों यहाँ पर क्या करना होगा, थोड़ा सा मैं अपने कैमरे को सही कर लूँ। इसके लिए दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं दो है, तीन है, पाँच है और पाँच सात है। तो इसको हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे इस तरीके से दो गुना, ठीक है, तीन गुना पाँच गुना, एक और पाँच है, पाँच गुना सात, और भी है क्या, नहीं है। तो इसको हम लोग क्या करेंगे, इक्वल टू कर देंगे। देखते हैं कितने यहाँ पर आता है नंबर। ठीक है, तो चलो इसको हम लोग कैलकुलेट करेंगे इस तरीके से मल्टीप्लाई करके। तो दो तिया क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा, छः पंचे तीस, तीस पचे क्या हो जाएगा, डेढ़ सौ, और डेढ़ सौ को सात से गुना करेंगे। तो आइए यहाँ पर हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं, डेढ़ सौ गुना करना है सात से, सेवन को जीरो से करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, जीरो, सात पचे पैंतीस का पाँच हासिल तीन, और सात एकम सात तीन दस, यानी कि एक हज़ार पचास। ये दोस्तों हमारा आंसर हो गया, कितना हो गया, एक हज़ार पचास। इस तरीके से हम लोग काफ़ी आसान तरीके से LCM को बना सकते हैं, हल कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो काफ़ी आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर से कीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ही वीडियोस के लिए। तो आपने देखा कि यहाँ पर कैसे मैंने यहाँ पर LCM को निकाला है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि कम से कम एटलीस्ट दो नंबर होता है तो हम लोग क्या करते हैं, उस नंबर को यहाँ पर काटते हैं, लेकिन यहाँ पर एक ही नंबर था फिर भी मैंने कट कर दिया, आसान, ठीक है। अगर नहीं करता तो ये जो फाइव है वो नीचे आ जाता, लास्ट में रिमाइंडर यहाँ पर बच के, तो उसको भी हम लोग क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं। सवाल उठता है कि इन सारे एक को मैंने क्यों नहीं मल्टीप्लाई किया, इसलिए नहीं किया क्योंकि एक ऐसी संख्या है कि किसी भी संख्या में एक से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या होगा, उस संख्या पर किसी भी प्रकार का यहाँ पर फर्क नहीं पड़ेगा, इसीलिए मैंने एक को यहाँ पर नहीं मल्टीप्लाई किया। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक ज़रूर से कीजिएगा।